हेलो welcome साथियों, devbhoomi education point में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों अगर पहली बार हमारे चैनल पर है तो चैनल को आप सब्सक्राइब कर लीजिए और नोटिफिकेशन बेल आइकन दबा करके आप हमारे साथ हमेशा के लिए जुड़ सकते हैं और सबसे पहले आपको हमारे अपडेट मिलते रहेंगे। तो दोस्तों आज का जो वीडियो है यहाँ पर मैं आप लोगों से ज़्यादा क्वेश्चन डिस्कस नहीं करने वाला हूँ, केवल 10 क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। लेकिन 10 क्वेश्चन पढ़ने के बाद आपको ऐसा नहीं लगेगा कि आपने केवल 10 क्वेश्चन पढ़े हैं। तो 10 क्वेश्चन से हम 100 क्वेश्चन के बराबर यहाँ पर स्टडी करेंगे। तो मेरे साथ इस वीडियो में लास्ट तक बने रहना। अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो फिर प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करना। सारे के सारे ज्योग्राफी वाले पार्ट से आज हम डिस्कस करने वाले हैं। चलिए ज़्यादा बात न करते हुए आगे बढ़ते हैं। उम्मीद करता हूँ आप सभी लोगों ने अभी के अभी वीडियो को लाइक कर लिया है। दोस्तों सबसे पहला क्वेश्चन है, कौन सा प्रदेश सुलेमानी पत्थर, चौक और पर्टाइल का मुख्य रूप से उत्पादक है? ठीक है, तो सुलेमानी पत्थर एक प्रकार का चमत्कारी पत्थर होता है, आपको पता होगा इसके बारे में। चौक पर्टाइल का मुख्य रूप से उत्पादन कौन सा स्टेट करता है दोस्तों? देखेंगे आप, ये गुजरात करता है। ठीक है, तो गुजरात जो है इसका सही आंसर होने वाला है। तो दोस्तों अगर गुजरात हमारे इस क्वेश्चन में आया है तो हमको गुजरात के बारे में कुछ चीज़ें पता होनी चाहिए जो एग्जाम की दृष्टि से बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण होती हैं। जैसे कि आप यहाँ पर भारत का मैप देख पा रहे हैं, ये रहा आपका गुजरात। ठीक है, गुजरात की अगर लोकेशन पूछी जाती है तो भारत के मैप में ये गुजरात की पोजीशन यानी कि स्थिति रही। ठीक है, तो गुजरात देखिए दोस्तों, गुजरात की राजधानी पूछी जाती है कई बार, तो गुजरात की राजधानी कहाँ पर है? गांधीनगर गुजरात की राजधानी है। तो गुजरात का सबसे बड़ा शहर जो है अहमदाबाद है। और इम्पोर्टेंट जो आता है वो ये आता है कि गुजरात की जो स्थापना हुई थी यानी कि गठन कब हुआ इस राज्य का, तो हुआ था 1 मई 1960 को गुजरात का गठन हुआ था। अभी इस समय वर्तमान में यहाँ के राज्यपाल हैं आचार्य देवव्रत दोस्तों, और उसके यहाँ के मुख्यमंत्री भूपेंद्र भाई पटेल हैं जो भाजपा से हैं। ठीक है, और यहाँ का विधानमंडल जो है एक सदनी है। विधानसभा की अगर बात करें यहाँ पर 182 सीटें हैं और राज्यसभा के लिए 11 सीटें आती है और लोकसभा के लिए 26 सीटें आती हैं। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट चीजें हैं जो गुजरात के बारे में इंपॉर्टेंट चीजें हैं जो परीक्षा में आपसे पूछी जा सकती हैं। नेक्स्ट है यहाँ पर हमारा दूसरा ऑप्शन इसमें राजस्थान था दोस्तों। राजस्थान के बारे में भी हमें कुछ चीजें पता होनी चाहिए। देखिए ये राजस्थान का पूरा जो मैप आप देख पा रहे हैं स्क्रीन में आपकी, तो ये राजस्थान का पूरा मैप है। ठीक है, तो आप देख पा रहे होंगे दोस्तों राजस्थान जो है भारत का गणराज्य है और ये क्षेत्रफल के आधार पर, जैसे कि आपको पता है क्षेत्रफल के आधार पर सबसे बड़ा राज्य है। जनसंख्या की बात करेंगे तो वो मैं आगे आपसे पूछूंगा, कमेंट करके जल्दी से बताइए क्षेत्रफल में अगर राजस्थान है तो फिर जनसंख्या के आधार पर कौन सा स्टेट है। ठीक है, तो ये चीज आपको बतानी है। तो भाई राजस्थान जो है जनसंख्या क्षेत्रफल के आधार पर है। दोस्तों इस राज्य की अंतर्राष्ट्रीय सीमा पाकिस्तान के साथ लगती है और इसके अतिरिक्त ये देश के 5 राज्यों से भी, अन्य राज्यों से भी जुड़ा हुआ है।
तो आप देखेंगे यहाँ पर को आप देख पा रहे होंगे ऊपर इस यहाँ पर पंजाब आपको दिखाई दे रहा है, यहाँ पर हरियाणा आपको दिखाई दे रहा है, यहाँ पर को आपको दिल्ली दिखाई दे रहा है और उत्तर प्रदेश यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा है और मध्य प्रदेश यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा है, ठीक है, और गुजरात यहाँ पर को है, ठीक है, तो और यहाँ पर पाकिस्तान आपको दिखाई दे रहा है, ठीक है। यानी कि यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे दोस्तों कई जानकारियां हम एक वीडियो में आपको दे रहे हैं। और अगर इसकी स्थापना की बात करेंगे 30 मार्च 1949 को इसकी स्थापना हुई थी राजस्थान की, और इसकी राजधानी जयपुर है, सबसे बड़ा शहर भी यहाँ का जयपुर ही है, ठीक है। यहाँ के जो वर्तमान राज्यपाल हैं वो कलराज मिश्र हैं और मुख्यमंत्री का नाम अगर पूछा जाता है तो अशोक गहलोत जो है यहाँ के मुख्यमंत्री। विधानमंडल यहाँ का एक सदनी है जहाँ पर 200 सीटें हैं, ठीक है, और राज्यसभा की 10 सीटें हैं और लोकसभा की 25 सीटें हैं। कुछ इंपॉर्टेंट चीजें यहाँ से भी हमने सीख ली है। तीसरा ऑप्शन था मध्य प्रदेश, तो मध्य प्रदेश का मैप आप यहाँ पर देख सकते हैं, ठीक है। तो इसकी राजधानी, मध्य प्रदेश की राजधानी कहाँ पर है? मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल में। यहाँ का सबसे बड़ा जो शहर है मध्य प्रदेश का वो इंदौर है दोस्तों। यहाँ के अगर जनघनत्व आपसे पूछा जाता है तो 237 पर किलोमीटर जो है स्क्वायर यहाँ का, मतलब 237 यहाँ का जनघनत्व है, ठीक है। जो जनघनत्व आता है वो स्क्वायर किलोमीटर में आता है, वो आपको पता ही होगा। अगर यहाँ की भाषाओं की बात करें तो राजभाषा की बात करें तो कि हिंदी, सिंधी, बुंदेली, निमाड़ी और मालवी यहाँ की भाषाएं हैं दोस्तों मध्य प्रदेश की। इसका गठन जो हुआ था 1 नवंबर 1956 को हुआ था। अगर मध्य प्रदेश की बात करें दोस्तों तो मध्य प्रदेश जो है क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा राज्य था। अभी इस समय जो है क्या है, राजस्थान है, लेकिन सन 2000 तक, ठीक है, तो 1 नवंबर 2000 तक जो है मध्य प्रदेश क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा राज्य था, लेकिन मध्य प्रदेश से छत्तीसगढ़ को काट लिया गया, ठीक है। इस किनारे में आप छत्तीसगढ़ देख पा रहे होंगे। 1 नवंबर 2000 को जब छत्तीसगढ़ की स्थापना हुई तो उस समय मध्य प्रदेश से छत्तीसगढ़ को अलग कर दिया गया, तो इसका क्षेत्रफल जाहिर सी बात है कम हो गया। तो राज्यपाल यहाँ के इस समय जो है मंगू भाई छगन भाई पटेल यहाँ के राज्यपाल हैं और मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान है। विधानमंडल की बात करें तो एक सदनी है। विधानसभा में यहाँ पर 231 सीटें और राज्यसभा के लिए 11 सीटें आती है, लोकसभा के लिए यहाँ पर 29 सीटें हैं, ठीक है। तो कुछ इंपॉर्टेंट चीजें यहाँ पर आपको देखने को मिली। देखिए इसकी सीमा साझा एक जो है यहाँ पर राजस्थान से होती है, उत्तर प्रदेश से इसकी सीमा साझा होती है, छत्तीसगढ़ होती है, महाराष्ट्र होती है और गुजरात से इसकी सीमा साझा होती है, यानी कि ये बीच में है, ठीक है। मध्य प्रदेश आपको पता ही होगा। बाकी चलिए उसके बाद अगला देखें तो उत्तराखंड। उत्तराखंड के बारे में आपसे क्या ही कहना दोस्तों, ये तो जो है आपका खुद का स्टेट है, तो उत्तराखंड के बारे में आपको बहुत ज़्यादा बताने की ज़रूरत नहीं है। आप देख सकते हैं कितने राज्यों से ये मिलता है यहाँ पर और कितनी अंतर्राष्ट्रीय सीमा इसकी जो है किस किस देश से है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें जो है हमने उत्तराखंड के वीडियो में भी आपको पढ़ाया हुआ है और आपका अपना घर है, ज़्यादा बताने की ज़रूरत नहीं है। बढ़ते हैं आगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत किस देश के साथ सबसे लंबी सीमा साझा करता है? भाई देखिए सबसे लंबी सीमा यहाँ पर एक नेपाल दिया है, चीन दिया है, बांग्लादेश दिया है और भूटान दिया है। दोस्तों देखिए आपको पता है बांग्लादेश से जो है ये देखिए पूरा का पूरा बांग्लादेश को अगर देखेंगे आप, ये भारत के एक इस वाले गुफा के अंदर मान लो इसको एक गुफा टाइप की, तो इसके अंदर पूरा का पूरा बांग्लादेश समा गया है मेरे भाई, ठीक है। तो बांग्लादेश पूरा इसी के अंदर है, भारत के अंदर। तो यानी कि आप कॉमन सेंस अगर आपको याद नहीं भी है तो आप बांग्लादेश को सीधे सीधे सही कर सकते हैं, ठीक है। अब बात करेंगे चीन की जो, ठीक है, तो चीन की सीमा भी इसमें बहुत ज़्यादा, यहाँ से देखेंगे आप तो चीन की सीमा भी बहुत ज़्यादा इससे मिलती है। उसके बाद भूटान भी यहाँ कहीं जो है, भूटान भी थोड़ा सा, ये देखिए भूटान भी यहाँ पर को पूरा, भूटान भी इसके साथ सीमा साझा करता है, ठीक है। और बाकी नेपाल तो यहाँ पर आपको पता ही है। अब बात करता हूँ मैं इसके बारे में थोड़ा डिटेल में आपको बता देता हूँ किसकी सीमा कितनी मिलती है। तो जो भारत की कुल स्थलीय सीमा है दोस्तों वो 15,106.7 किलोमीटर की कुल स्थलीय भारत की सीमा है, ठीक है, जो 17 प्रदेशों के साथ साथ 92 जिलों को टच करती है, ठीक है। 17 प्रदेशों के 92 जिलों में टच करती है। और भारत की सबसे लंबी स्थलीय सीमा जो क्वेश्चन में पूछा गया था वो बांग्लादेश है, जो कि हमने आपको बता दिया है। भारत की जलीय सीमा जो है 7,516.6 किलोमीटर की है, ठीक है, जलीय सीमा, और ये 13 राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों में फैली हुई है। तो भारत की जो सीमा साझा करते उन देशों के किलोमीटर को हम यहाँ पर देखेंगे। देखिए मैंने पॉइंट वाइज किया है। सबसे पहले बांग्लादेश सबसे ज़्यादा है, 4096.7 किलोमीटर की सबसे ज़्यादा सीमा जो है बांग्लादेश से। उसके बाद चीन की बात करेंगे, 3488 किलोमीटर चीन की है, दूसरे नंबर पर है। और पाकिस्तान तीसरे नंबर पर 3323 किलोमीटर की सीमा साझा करता है। और नेपाल 1751 किलोमीटर की सीमा साझा करता है। म्यांमार 1643 किलोमीटर और भूटान 699 किलोमीटर, अफगानिस्तान 106 किलोमीटर की सीमा साझा करते हैं। ये पूरा डेटा मैंने आपको बता दिया है यहाँ पर को। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, इनमें से कौन सा पिडमाउंट पठार का एक उदाहरण है? भाई देखिए सबसे पहले मैं पिडमाउंट पठार क्या होता है ये भी सबसे पहले तो आपको पता होना चाहिए पठार क्या होता है, ठीक है। तो इस तरह के जो आपने देखा होगा एक उभार होते हैं, कुछ समतल समतल टाइप के और कुछ उभार जो होते हैं इनको पठार बोला जाता है, ठीक है। और इसके बारे में ज़्यादा डिटेल में मैं नहीं बताऊंगा आपको, क्योंकि जब इसका डिटेल्ड वीडियो बनेगा उसके बारे में बताऊंगा। तो दोस्तों सबसे पहले इसके एग्जाम्पल, सॉरी इसका जो पिडमाउंट पठार है, तो पिडमाउंट पठार का उदाहरण कौन सा, एग्जाम्पल कौन सा है? मालवा का पठार, ठीक है। तो मालवा का पठार जो है पिडमाउंट पठार है। अब देखिए यहाँ पर पिडमाउंट पठार मैंने आपको बताया था, तो पिडमाउंट पठार ये है भाई, यहाँ पर देख पा रहे होंगे आप पिडमाउंट पठार को। तो इस तरीके के जो पठार होते हैं, ठीक है, तो इसको पिडमाउंट पठार बोला जाता है। देखिए यहाँ पर इसके पिडमाउंट पठार जो होते हैं इसके एक सिरे पर ऊंचा पहाड़ होते हैं, ठीक है। तो यानी कि इसको गिरिपद भी कहा जाता है। गिरी मतलब पहाड़, पद माने पैर, ठीक है, तो पहाड़ के पैर इसको कह सकते हैं। तो ये गिरी हो गया, पहाड़ हुआ, और इसके जो नीचे साइड में समतल टाइप का यानी कि कुछ कुछ हल्का सा उभार लिए हुए भी हो सकता है, तो इसको पठार कहा जाता है। यानी कि ये क्या है, पिडमाउंट पठार है। और इसके एक सिरे पर समुद्र हो सकता है या नहीं भी हो सकता है, ये कोई कंपलसरी नहीं है, हो भी सकता है। और लेकिन एक सिरे पर इसके जो है पर्वत होता है, इसको बोलते हैं पठार। तो इसका एग्जाम्पल जो है क्या है, मालवा का पठार है।
दोस्तों मालवा पठार अब जब यहाँ पर आया तो मालवा पठार के बारे में हम थोड़ा सा जान लेते हैं। देखिए ये मालवा का पठार है, आप देख पा रहे होंगे बीच में जो व्हाइट वाला हिस्सा ये पूरा दिखाई दे रहा है आपको, ये क्या है, मालवा का पठार है। इसकी लोकेशन की अगर बात करेंगे तो मालवा का पठार जो है विंध्य पहाड़ियों के आधार पर एक त्रिभुजाकार पठार है। ठीक है, तो विंध्य पहाड़ियां कहाँ पर हैं? ठीक है, विंध्याचल जो है ये देखिए विंध्य पहाड़ियां, ये सारी विंध्याचल पर्वत श्रेणी है। ठीक है, तो इन पहाड़ियों के आधार पर ये ऊंची ऊंची पहाड़ियां होंगी, तो इनके आधार में यानी कि इनके नीचे साइड में ये मालवा का पठार है। मैंने कहा था एक सिरे पर क्या होते हैं, ऊंचे ऊंचे पहाड़ होते हैं, उसी के पैरों पर यानी कि इसीलिए इसका नाम गिरिपाद होता है। ठीक है, तो ये मालवा का पठार है। ठीक है, ये एक किस प्रकार का पठार है, कई बार ऐसा क्वेश्चन आता है, तो ये कैसा पठार है, ये लावा पठार है। ठीक है, कैसा पठार है, लावा पठार है। इसके पूर्व में बुंदेलखंड, देखिए पूर्व में बुंदेलखंड, ये क्या है, बुंदेलखंड। अब यहाँ पूरब हुआ और ये जो है पश्चिम है, ये उत्तर है और नीचे दक्षिण है। तो इसके पूरब साइड में क्या है भाई, बुंदेलखंड का पठार है। ठीक है, ऊपर देख पा रहे होंगे आप बुंदेलखंड का पठार, और उसके पश्चिम में ये अरावली पहाड़ियां हैं। ठीक है, अरावली पर्वत कहाँ पर है, पश्चिम में है, और इसकी ढाल उत्तर पूर्व की ओर है। और यहाँ की जो नदियां हैं वो चंबल है, काली है और सिंध, बेतवा, केन, ये कुछ यहाँ की प्रमुख नदियां हैं। ठीक है, बाकी इसका स्क्रीनशॉट ले लेना आप, मैं Telegram पर PDF भी प्रोवाइड करा दूंगा अगर जब भी मुझे टाइम लगेगा। तो विंध्याचल के बारे में इतनी चीज़ें आपको यहाँ से सीखने को मिली, और उसके साथ ही साथ आपसे रिक्वेस्ट करूंगा वीडियो को लाइक और शेयर आप जरूर कर दें, जिससे हमारी भी मदद हो जाएगी। चलिए अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है दामोदर घाटी परियोजना। ठीक है, तो दामोदर घाटी परियोजना किन प्रदेशों में है? तो भाई दामोदर घाटी परियोजना जो है दोस्तों झारखंड और पश्चिम बंगाल में फैली हुई है। तो दामोदर घाटी परियोजना के बारे में कुछ चीजें जान लेते हैं। आप देख पा रहे होंगे यहाँ पर कोई एक चित्र, तो ये दामोदर घाटी परियोजना का एक मतलब छोटा सा रूप है, एक पिक्चर क्लिक की गई है। तो दोस्तों दामोदर घाटी परियोजना जो है 7 जुलाई 1948 से शुरू की गई थी। ठीक है, तो इसका मतलब यह है कि ये भारत की पहली बहुउद्देशीय परियोजना है। सबसे इंपॉर्टेंट जो पार्ट है वो यही है कि ये भारत की पहली बहुउद्देशीय परियोजना है। कौन सी है? दामोदर घाटी परियोजना। ये किस नदी पर है भाई? ये दामोदर नदी पर है। ठीक है, ये कहाँ पर है? झारखंड और पश्चिम बंगाल में है। ठीक है, ये चीज आपको ध्यान रखना है। और इसका जो विस्तार है वो कितना है? 24,235 वर्ग किलोमीटर इसका विस्तार है। कुछ इंपॉर्टेंट चीजें आपने यहाँ से जान ली। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित संगठनों में से कौन सा भारत के स्थलाकृतिक मानचित्र बनाता है? स्थलाकृतिक मतलब स्थल की आकृति का मानचित्र बनाता है, तो भाई जाहिर सी बात है भारतीय सर्वेक्षण विभाग बनाता है।
ठीक है, तो भारतीय सर्वेक्षण विभाग क्या करता है, जो है इनमें इसके स्थलाकृतिक मानचित्र को बनाता है। देखिए अब यहाँ पर जो भारतीय सर्वेक्षण विभाग है इसकी स्थापना, सर्वे ऑफ इंडिया की स्थापना हुई थी 1767 ईस्वी को। ठीक है, तो 1767 में इसकी स्थापना हुई। इसकी जो पूर्ववर्ती संस्थाएं थी दोस्तों, इसको ट्राइगोनोमेट्रिकल सर्वे ऑफ इंडिया कहा जाता है। 1802 में इसकी स्थापना, मतलब इसको फिर चेंज किया गया, इसका स्वरूप बार बार चेंज हुआ, बाद में इसको बनाया गया भारतीय सर्वेक्षण विभाग। ये इसकी पूर्ववर्ती संस्थाएं थी। ठीक है, उसके बाद रेवेन्यू सर्वे इसका नाम रखा गया, मैपिंग सर्वे इसका नाम रखा गया। ठीक है, तो यहाँ पर अधिकार क्षेत्र की अगर बात करते हैं तो इसकी भारतीय भूमि इसका अधिकार क्षेत्र है। ठीक है, और इसका मुख्यालय जो है कहाँ पर को है, देहरादून में है। ठीक है, ये क्वेश्चन पूछा जाता है, मुख्यालय इसका पूछा जाता है और इसकी स्थापना का वर्ष भी पूछा जाता है। दोस्तों भारतीय सर्वेक्षण विभाग जो है भारत का नक्शा बनाना और सर्वेक्षण करने वाली एक एजेंसी है। ठीक है, अगर भारत का नक्शा बनाना है या भारत की भौगोलिक क्षेत्र वगैरह इनका नक्शा बनाना है तो कौन बनाएगा, भारतीय सर्वेक्षण विभाग बनाएगा। तो सर्वेक्षण ये एक क्या है, एक सर्वेक्षण करने वाली या सर्वे करने वाली या नक्शा वगैरह बनाने वाली एक एजेंसी है, केंद्रीय एजेंसी है। ठीक है, इसका गठन 1767 में ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के क्षेत्रों को संगठित करने के लिए किया गया था। ठीक है, तो 1767 में इसकी स्थापना का जो उद्देश्य था वो क्या था, ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के क्षेत्रों को संगठित करना था। ठीक है, तो ये जो है भारत सरकार के पुरातनतम यानी कि सबसे पुराने अभियांत्रिक विभागों में से ही एक माना जाता है। तो यहाँ से कुछ इंपॉर्टेंट चीजें आपने सीख ली। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस दर्रे को भारत, चीन और म्यांमार का त्रिकोणीय संगम कहा जाता है? सबसे पहले तो दर्रा किसे कहते हैं, आपको दर्रे के बारे में पता होगा। ठीक है, दर्रे का मतलब होता है एक कोई दो पहाड़ों के बीच से या किसी भी ऐसी संकरी सी एक घाटी होती है, बिल्कुल पतला सा दर्रा जहां से आर पार जाया जा सकता है, एक मतलब बहुत संकरा सा रास्ता। ठीक है, तो इसी को दर्रा कह दिया जाता है भूगोल की भाषा में। तो देखिए यहाँ पर ये पूछ रहा है कि किस दर्रे को भारत, चीन और म्यांमार का त्रिकोणीय संगम कहा जाता है। तो दोस्तों यहाँ पर जो दिफू दर्रा है <clears throat> इसको जो है भारत, चीन और म्यांमार का त्रिकोणीय संगम कहा जाता है। अब देखिए आप यहाँ पर इस मैप के माध्यम से आप यहाँ पर देख सकते हैं, देखिए दिफू दर्रा और सारे मैंने आपको दिखा रखे हैं कौन कौन दर्रा कहाँ पर है। ठीक है, तो यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे सबसे पहले ऊपर मैं इसको मिटा लूं, देखिए यहाँ पर ये दिफू दर्रा है। ठीक है, यहाँ पर को दिफू दर्रा है, तो ये इस किनारे में आप देख पा रहे होंगे यहाँ पर ये दिफू दर्रा है। तो दिफू दर्रा दोस्तों देखिए यहाँ पर को किसके बीच में, एक तो भारत है, दूसरा यहाँ पर को चीन है। ठीक है, ये चीन का एरिया जो है यहाँ तक पूरा चीन का एरिया है। ठीक है, इस तरफ से ये चीन के साथ मिला और यहाँ म्यांमार है तो यहाँ से म्यांमार के साथ मिला और ये अपना भारत है। यानी कि यहाँ पर इसने क्या बना दिया, एक त्रिकोणी जो है त्रिकोणी संगम, यानी कि त्रिकोणी संगम, इसलिए क्वेश्चन में पूछा गया है, दिफू दर्रा बनाता है। उसके अलावा नाथुला है, तो नाथुला दर्रा ये रहा, देखिए इसकी पोजीशन आप देख सकते हैं, भूटान, नेपाल और भारत है। ठीक है, उसके बाद जेलेपला है। ठीक है, जेलेपला ये रहा दर्रा, जेलेपला ये वाला दर्रा जो है जेलेपला का दर्रा है। ठीक है, भूटान और भारत के बीच में।
तो कुछ इस तरीके से जब आप मैप के हिसाब से पढ़ते तो ये काफ़ी इजी रहता है आपके लिए। इससे संबंधित कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट की अगर हम बात करते तो देखिए दिफू दर्रा जो है 4587 मीटर की ऊंचाई पर स्थित है, ठीक है। इस दर्रे के आसपास, इस दर्रे के पास जो है भारत, चीन और म्यांमार की सीमा है दोस्तों। अक्टूबर 1960 में चीन और म्यांमार ने दिफू के निकट अपनी सीमाओं का सीमांकन किया था, जिसके बाद भारत और चीन के बीच अरुणाचल प्रदेश को लेकर के विवाद उत्पन्न हुआ था। अरुणाचल प्रदेश में स्थित ये दर्रा जो है मतलब राज्य के लिए, मतलब इनके राज्य म्यांमार और भारत के बीच एक रास्ता उपलब्ध कराता है, मतलब सुगम रास्ता उपलब्ध कराता है। और ये भारत और म्यांमार के बीच एक परंपरागत दर्रा भी है दोस्तों, ठीक है। भारत और म्यांमार के बीच परंपरागत दर्रा कौन सा है, ऐसा क्वेश्चन अगर कभी बनता है तो वो कौन सा दर्रा होगा, वो दिफू दर्रा ही होगा। जो भारत जो है इनके बीच व्यापार और परिवहन के लिए साल भर, वर्ष भर खुला रहता है। पूर्वी असम के लिए इसका एक राजनीतिक महत्व भी है, इस चीज़ को भी ध्यान रख लेना, ठीक है। असम के लिए राजनीतिक महत्व किस दर्रे का है, तो वो दिफू दर्रे का ही है, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है इससे। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है, भारत के किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश में मैंग्रोव क्षेत्र का प्रतिशत सर्वाधिक है? अब भाई मैंग्रोव क्षेत्र क्या होता है, ठीक है, तो मैंग्रोव क्षेत्र के बारे में मैं आपको बताऊंगा, इससे पहले मैं आपको इसका आंसर बता दूं, ठीक है। तो ये जो है पश्चिम बंगाल इसका सही जवाब होगा दोस्तों। आपने सुंदरबन के बारे में सुना होगा, तो सुंदरबन जो है, चलिए मैं आपको नेक्स्ट स्लाइड में सब कुछ बताता हूँ। देखिए पश्चिम बंगाल इसका सही जवाब है। आप देख पा रहे होंगे इस तरह की वनस्पति, ठीक है, तो ये खारे जल में, यानी कि पूरे खारे जल में या फिर कम मात्रा में या अर्ध खारा जल जो होता है वहां पर इस प्रकार की वनस्पति पाई जाती है, ठीक है। तो भारत में जो विश्व के कुछ प्रसिद्ध मैंग्रोव क्षेत्र पाए जाते हैं। जो सुंदरवन है दोस्तों विश्व का सबसे बड़ा मैंग्रोव क्षेत्र है, ठीक है। तो सुंदरवन क्या है, विश्व का सबसे बड़ा मैंग्रोव क्षेत्र है, इस चीज को ध्यान रखना वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, कभी भी पूछा जा सकता है। तो इस सुंदरवन का जो है कुछ क्षेत्र भारत में भी आता है, ठीक है, तो ये बांग्लादेश में है, पश्चिम बंगाल या और बांग्लादेश में, कुछ भारत में है कुछ बांग्लादेश में है। तो पश्चिम बंगाल यहाँ पर सीधा सीधा सही हो गया, अगर थोड़ा बहुत भी आपने पढ़ा होगा तो यहाँ पर कोई भी दिक्कत आने वाली नहीं है। इसके अतिरिक्त जो है कृष्णा गोदावरी क्षेत्र में भी मैंग्रोव है और भारत में मैंग्रोव का क्षेत्रफल लगभग 4000 वर्ग किलोमीटर है भाई। कितना है? 4000 वर्ग किलोमीटर है भारत में, ठीक है। और मैंग्रोव वनस्पति जो है विश्व के लगभग 118 देशों में पाई जाती है, ये भी आपको ध्यान रखना है कितने देशों में, 118 देशों में पाई जाती है, जिनमें से अधिकतर जो है उष्ण कटिबंधीय क्षेत्रों में स्थित है। दोस्तों जहां से प्रत्येक क्वेश्चन को मैंने डिटेल से देखा है और जहां से भी जितने कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट है वो सभी मैंने नोट करवाए हैं। अब बात कर लेते हैं मैंग्रोव क्या है। मैंने आपको बोला था कि मैंग्रोव किसे कहते हैं, तो मैंग्रोव क्या होता है दोस्तों? मैंग्रोव ऐसे छुप या वृक्ष होते हैं, ठीक है, छुप मतलब झाड़ियां वगैरह या फिर वृक्ष भी हो सकते हैं, जो खारे पानी या फिर अर्ध खारे पानी में पाए जाते हैं। अक्सर ये ऐसे तटीय क्षेत्रों में होते हैं जहां पर कोई नदी किसी सागर में बह रही होती है, ठीक है, जिससे जल में मीठे पानी और खारे पानी का एक मिश्रण सा बन जाता है, ऐसी जगह पर ये होते हैं। तो मैंग्रोव प्रजातियां जो होती हैं बहुत अधिक सहनशील होती हैं, कुछ इनके गुण होते हैं, तो ये बहुत अधिक सहनशील होती हैं और प्रतिदिन खारे पानी के बहाव को झेलती हैं, झेल पाती हैं, ठीक है। तो खारा पानी यानी कि समुद्र के आसपास होगा तो खारा पानी ही होगा। तो सभी मैंग्रोव पौधे जो होते हैं अपनी जड़ों से पानी का अवशोषण करते समय क्या करते हैं, नमक की कुछ मात्रा को क्या कर देते हैं, अलग कर देते हैं। साथ ही साथ ये पौधे दूसरे पौधों की अपेक्षा नमक की अधिक मात्रा अपने ऊतकों में सहन कर सकते हैं, ठीक है। अगर सॉल्ट अधिक, जो समुद्री पौधे वही क्या करते हैं, समुद्री पानी में जो नमक है उसको झेल सकते हैं, बाकी उसको सहन नहीं कर सकते हैं, ठीक है, उनके टिश्यूज मर जाएंगे नमक की ज़्यादा मात्रा से। कुछ पौधे अपनी पत्तियों पर पाए जाने वाली विशेष कोशिका से अतिरिक्त नमक को बाहर भी निकाल देते हैं। इनकी कुछ जो है जो स्पेसिफिकेशंस आप कह सकते हैं इनकी ये होती हैं। आगे बढ़ते अगला क्वेश्चन है, शीतकाल में उत्तर भारत में बारिश का मुख्य कारण क्या है? भाई शीतकाल में उत्तर भारत में जो मुख्य कारण होता है बारिश होती है उत्तर भारत में, तो वो क्या होता है, ये उत्तर भारत का क्षेत्र है, तो उत्तर भारत में जो शीतकाल में बारिश होती है उसका मुख्य कारण होता है दोस्तों पश्चिमी विक्षोभ। अब भाई पश्चिमी विक्षोभ क्या होता है इसको हम नेक्स्ट स्लाइड में समझने की कोशिश करते हैं। तो इस तरीके से ये मानसूनी हवाएं जो है पश्चिम से आती हैं और भारत के उत्तरी क्षेत्र में और पाकिस्तान के इस एरिया में जो है बारिश करती हैं, ठीक है, तो ये बारिश का कारण बनती हैं। दोस्तों पश्चिमी विक्षोभ जो है भूमध्य सागरीय क्षेत्र में उत्पन्न होने वाला एक अतिरिक्त उष्ण कटिबंधीय तूफान है। ये विक्षोभ भारतीय उपमहाद्वीप के उत्तरी भागों में अचानक सर्दियों की बारिश लाता है। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन को ध्यान रख लेना और इससे संबंधित जितने भी महत्वपूर्ण चीज़ें हैं वो मैंने यहाँ पर आपके लिए पॉइंट आउट कर रखी हैं, इनको आप ध्यान रखना। ये पूर्व में बांग्लादेश के उत्तरी भागों और दक्षिण पूर्वी नेपाल तक फैला हुआ है। यह जो है एक गैर मानसून वर्षा पैटर्न है और ये पछुआ हवाओं द्वारा संचालित होता है। सर्दियों के मौसम में पश्चिमी विक्षोभ काफ़ी मजबूत होते हैं। तो पश्चिमी विक्षोभ का महत्व भी है, ऐसा नहीं है कि इसका कोई महत्व नहीं है। तो ये जो है रबी की फसल के विकास के लिए महत्वपूर्ण है दोस्तों, जिसमें रबी की जो मुख्य फसल है वो गेहूं है, ठीक है, आपको पता ही है गेहूं, सरसों वगैरह जो भी है रबी की फसलें होती है। अब इस चित्र के माध्यम से आप देख पा रहे होंगे इस तरीके से पश्चिम से ये मानसूनी हवाएं और मानसून आता है और भारत के उत्तरी एरिया में, देखिए उत्तरी एरिया में जो है बांग्लादेश और नेपाल ये वाला यहाँ तक का एरिया जो है आप इस चित्र में देख पा रहे होंगे, देखिए ये मामला यहाँ तक सेट है पूरा, ठीक है। तो इस एरिया में ये क्या करता है, बरसात करता है और शीत ऋतु में वर्षा का कारण बनता है, ठीक है। ये चीज़ आप समझ गए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा अंतर्देशीय नदी बंदरगाह है? देखिए नदी बंदरगाह, अब नदी बंदरगाह जहां पर आ जाता है तो भारत का एकमात्र नदी बंदरगाह कौन सा है? कोलकाता बंदरगाह। यहाँ पर कलकत्ता लिखा है, ये कोलकाता इसका नाम हो चुका है, तो कोलकाता बंदरगाह है, ठीक है। तो अब इसको हम थोड़ा सा अच्छे तरीके से समझते हैं। देखिए दोस्तों, कोलकाता बंदरगाह, ये कोलकाता बंदरगाह है। तो कोलकाता बंदरगाह जो है देश का एकमात्र नदी बंदरगाह है, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसको ध्यान रखना, ठीक है। और समुद्र तल से जो है, समुद्र से 203 किलोमीटर की दूरी पर यह स्थित है। भारत के प्रधानमंत्री द्वारा इस बंदरगाह का नाम, ये एक करंट का क्वेश्चन यहाँ पर बन सकता है आपके लिए और इस चीज़ को आपको ध्यान रखना है। भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा इस बंदरगाह का नाम बदलने के बारे में युवा दिवस 12 जनवरी को मनाया जाता है। तो युवा दिवस के अवसर पर जो है कोलकाता में इसका नाम बदलने की घोषणा की गई। अब जो है आपको ये कमेंट करके बताना है, सर्च करो, किसी बुक से पढ़ो या फिर चाहे आपको याद हो, आपको इसका कमेंट करके बताना है कि इसका नाम नरेंद्र मोदी जी ने किसके नाम पर रखने की घोषणा की है। दोस्तों, 16वीं शताब्दी की शुरुआत में पुर्तगालियों ने पहली बार इस बंदरगाह के वर्तमान स्थान का उपयोग किया था। जहां पर ये अभी ये बंदरगाह है, 16वीं शताब्दी में जो पुर्तगाली थे, पुर्तगालियों ने पहली बार इस स्थान का उपयोग किया था। किस लिए किया था? उन्होंने अपनी जहाज़ों को आश्रय देने के लिए इसका उपयोग किया था, क्योंकि जो हुगली नदी है, तो हुगली नदी कोलकाता के जो ऊपरी क्षेत्र है, हुगली नदी का कोलकाता के जो ऊपरी वाला क्षेत्र है, ये उनके नावों को रखने के लिए असुरक्षित थे, इसीलिए इन्होंने इस स्थान का उपयोग किया। इसके चारों तरफ बहुत घने घने वन हैं जहां पर, जिसलिए इसको सुरक्षित माना जाता था। वर्ष 1870 में क्या हुआ था, ब्रिटिश सरकार द्वारा कलकत्ता पोर्ट अधिनियम की स्थापना की गई। वो जो है 1870 का पांचवां अधिनियम था दोस्तों, ठीक है, पांचवां अधिनियम था 1870 का। इसीलिए जो है 2020 को इसने 150 साल पूरे किए, ठीक है। तो 2020 को जो है इस बंदरगाह के 150 साल पूरे करने पर सेलिब्रेट भी किया गया। तो 150 साल इसने 2020 में पूरे कर लिए। और यहाँ पर कलकत्ता पोर्ट कमिश्नर के कार्यालय का निर्माण भी हुआ था। कब? 1870 में पांचवें अधिनियम के द्वारा। तो ये सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट हैं मैंने जो आपको बताए हैं, इनको सभी को आप नोट कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, 10वां क्वेश्चन है, अंटार्कटिका में भारत की पहली बस्ती दक्षिण गंगोत्री किस वर्ष बर्फ में दब गई थी? भैया ये दब गई थी 1989 में, ठीक है। तो कब दबी थी? 1989 में दब गई थी। इसको थोड़ा डिटेल में हम समझ लेते हैं। देखिए इस जो 1989 में दब गई थी दक्षिण गंगोत्री, तो आप इसका एक चित्र देख सकते हैं यहाँ पर, कोई एक दुर्लभ चित्र है, ठीक है। तो इस चित्र में आप देख पा रहे होंगे इस तरीके से, जब इसमें बर्फ पड़ी दोस्तों तो ये 70 फीट इसमें बर्फ जम गई और ये पूरा बंद हो गया, दब गया था, ठीक है। इस कार्यक्रम की शुरुआत हुई थी 26 जनवरी 1984 को, ठीक है। तो उस समय जो तत्कालीन प्रधानमंत्री श्रीमती इंदिरा गांधी जी थी, उनके द्वारा जो है, सॉरी ये इसकी स्थापना हुई थी 84 को, लेकिन कार्य यहाँ पर मैंने थोड़ा सा इसको गलत लिख दिया है, कार्यक्रम की शुरुआत हुई थी 1980 में, ठीक है। 1980 में इस कार्यक्रम की शुरुआत 1980 में हुई थी, लेकिन इसकी स्थापना की गई थी 1984 में, इसको स्थापित कर दिया गया था। अब किस लिए किया गया था दक्षिण गंगोत्री अंटार्कटिक में, उस महाद्वीप में इसको बनाने का? तो सबसे पहली बात तो ये है कि ये भारत का पहला स्टेशन है, ठीक है। और उस समय इसकी स्थापना की थी तत्कालीन प्रधानमंत्री श्रीमती इंदिरा गांधी जी ने, ठीक है। किस लिए की थी? भारतीय विज्ञान को बढ़ावा देने के लिए और ध्रुवीय अनुसंधान के लिए, ठीक है, ध्रुवीय रिसर्च के लिए इन्होंने इसकी स्थापना की थी। वर्तमान में ये स्टेशन जो है अब बंद हो चुका है, अस्तित्व में नहीं है, क्योंकि यहाँ पर लगभग 70 मीटर बर्फ की मोटी चादर जो है इसके ऊपर चढ़ गई है, यानी कि ये पूरा दब गया है। तो 1989 में बर्फ में डूब जाने के कारण इसे 25 फरवरी 1990 को बंद कर दिया गया दोस्तों, ठीक है। ये कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें यहाँ से थी, ये मैंने आपको बता दी हैं। तो 10 क्वेश्चन थे, मैंने उम्मीद यही की थी कि आप लोगों को 10 क्वेश्चन से 50 से 100 क्वेश्चन के बीच में तैयार हो जाए, यानी कि प्रत्येक फैक्ट को आपको उससे संबंधित जुड़ी हुई चीज़ें बता दी जाए। अगर वीडियो आपको लगा है कि हमने भी मेहनत की है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दो आप, ठीक है, और शेयर भी कर दो बाकी लोगों तक। चैनल को सब्सक्राइब करना बहुत ज़रूरी है दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब करें, नोटिफिकेशन बेल आइकन जब आप प्रेस करेंगे तो आपको हमारे सारे अपडेट मिलते रहेंगे, ठीक है। अगर कोई इस वीडियो में अगर कुछ सुधार चाहते हो तो प्लीज़ कमेंट करके सुधार करने के लिए आप बोल सकते हैं, हम नेक्स्ट वीडियो में सुधार करेंगे। और प्रत्येक वीडियो के कमेंट में फर्स्ट कमेंट जरूर पढ़ लो, हम वहाँ पर पिन कर देते हैं अगर कहीं पर गलती होती है उस मिस्टेक को ठीक करने के लिए। इस वीडियो में इतना ही है, नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए ढेर सारी शुभकामनाएं दोस्तों, धन्यवाद।